हम लोग मुगल काल पर रहे हैं और मुगल काल में हम लोगों ने कल जहागीर के बारे में परहा जहागीर ने 1612 इस्वी में रक्षा बंधन जो पर्व है वो मनाना शुरू किया था 1612 इस्वी में जहागीर पहला मुगल बाश्चा था जिसने रक्षा बंधन जो है मतलब पर्व जो है वो खुद मनाना शुरू किया 1612 इस्वी में बहुत हट तक जहागीर अकवर के शुला एक कुल के नीती को जारी रखा उसने ब्रहामनों को और मंदीरों को काफी मात्रा में दान दिया पर्भूत दान दिया अकवर ने जो गव हत्या निशियत की परंपड़ा सुरू की थी उसको इसने जहागीर ने भी उसके पुत्र जहागीर ने भी जारी रखा कि गाय की हत्या नहीं की जाएगी लेकिन कुछ अकवर जहागीर पर कुछ धार्मिक पक्षपात का आरोप है जैसे कि राजवरी में हिंदू लर्कों को कहा गया कि आप मुश्रिम लर्की से विवार नहीं कर सकते नहीं तो आपको डंड भी दिया जाएगा दूसरा ये कि जब कांगरा को जहागीर ने जीता तो विजय की खुशी में गाय को काटा गया था तो यह थोए सा ध्यार में रखना पड़ेगा अग जहागीर का भी बास 111 AD में नूर जहाँ से हुआ था नूर जहाँ से नूर जहाँ जो है उसका बच्पन का नाम महरू निशा था नूर जहाँ के बच्पन का नाम क्या था महरू निशा था और इसके पिता का नाम ग्यास बेग था और मा की नाम मा का नाम अस्मत बेग था यह लोग फारस के रहने वाले थे फारस का अर्थ इरान के रहने वाले थे ठीक और अखबर के समय में ही इनके माता पिता ग्यास बेग और अस्पत बेगम 1594 एडी में भारत आये थे और स्वर्य अखबर के समय आये थे 1594 एडी में मेरु निशा का विवा जो है वह हुआ था अली कुली खान से अली कुली बेग से साधी हुआ था ठीक, अली कुली बेक से ये बर्दमान का जमिंदार था, ये कहा का जमिंदार था, बर्दमान का जमिंदार था, उसी से मेरु निशा का शादी हुआ था, बर्दमान है आपका बश्ट बंगाल में, तो वहीं उसका जमिंदार था, बाद में जो है, कहा जाता है कि जहागीर ज सुन्दर्ता को से काफी प्ररवित था तो अलिकुली बेग को मरवा दिया और मेरु निशा से साधी कर लिया 1601 AD में शाधी कर लिया और मेरु निशा का नाम नूर जहां it तो नूर जहां कि पिता का नाम घ्यास बेग है और ग्यासवेख को इतमादोड़ा का उपादी जहांगिर दिया था, इत्माद दुद्वला का उपादी दिया था और इसकी मा हो गई अस्मत बेगम, भाई इसका आसफ खान था, इसका भाई था आसफ खान और एक, जहांगिर का एक बेटा था, उसका नाम था खुररम ये सभी जो थे एक गूट बना लिये थे जिसको कहा जाता है जुनता गूट जुनता गूट में जहागीर था नुर जहा थी नुर जहा के पिता ग्यास बेग थे जो एत्मादुदरा कहला आते थे उपाधी मिला था जहागीर ने दिया था अस्वत बेगम उनकी मात थी ये सब मिलके जो है एक गूट बना लिये थे और जहागीर का भाई आसफ खा ये गूट जो है सुल्ला सो एक्यारा से लेके सुल्ला सो बाईस तक जो है ये गूट बना रहा बाद में खुर्रम जो है वो सुल्ला सो बाईस एडी में इस गूट को छोड़ दिया और इस गूट से अलग हो गया तो और सुल्ला सो सताइस तक जो है मतलब अगर नूर जहां का समय देखा जाया तो सुल्ला सो एगारा से लेके सुल्ला सो बाईस तक जब तक खुर्रम उसके साथ था, फिर खुर्रम जो है, इस गुट को छोड़ देता है, क्योंकि हम आगे बताएंगे कि सुला सोत्ते इस पे खुर्रम बिद्रो कर देता है, उसको ये डर रहता है, कि जो है, जहागीर जो है, वह नूर जहां के परभाव में आकर, जो है, वह निवेश से हो जाया, जो जहागीर का बेटा था, ये कहानियें बताएंगे, अभी नहीं बताना जा रहे हैं, तो ये ही था आपका, बाद में 1627 में जहागीर की मिर्टू हो जाती है, आगे मैंने बताया था, तो फिर जो है, जहागीर को, सुरी, नूर जहां को सहाजा पें इंसन पर जीती है, और वहीं लहोर में इसकी मिर्टू हो जाती है, लहोर में ही इसकी मिर्टू हो जाती है, जहागीर का पहला विभा हुआ था, आमेर की, आमेर का राजा था भगवान दास, आमेर का, आमेर या जैपूर्जिसों कहते हैं, उसके पहला, पंदर सो पचासी म में जहांगीर का पहला विवा हुआ था आमेर के राजा भगवान दास के पुत्री और मान सिंग की बहन मानबाई के साथ मानबाई के साथ ठीक इसी मानबाई से खुसरो जो है जहांगीर को एक पुत्र पैदा हुआ था और 1586 में जहांगीर का विवा हुआ था उदैस सिंग क बेटी जगत गोसाई से जगत गोसाई से और इसी जगत गोसाई से जो है खुर्रम का जन्म हुआ था और हम आपको कल बताये थे कि खुर्रम को अहमद नगर विजय के बाद चाहे संधी बताया जाँ से जोड़ी में आगरा के किला में इसका राज्या भिशेक किया जाता है नाम रखा जाता है जहांगीर का नुरुदीन मुहमद जाहागीर बासागाजी नुरुदीन मुहमद जाहागीर बासागाजी इस नाम से वो लहोर में अपना राज्या भिशेक करवाता है और चुकि या अबूर फजल का हत्या करवाया था तो बीर सिंग देव बुंदेला के ही मारा था उसको जाहागीर करने पर तो काफी उचापद दिया था जाहागीर आपको मैंने कर बताया था कि मिबार के साथ 1615 में जाहागीर ने चित्तोरगण का संदी किया था यह समय ने आपको बता ही दिया था जहागीर के दर्वार में जो है Hawkins आया था जो कमपनी का पर्तिनिदी था उसको जहागीर ने इंगलिस खांका उपादी दिया था और एक आर्मेनियाई इस तरी से उसका विभा करवा दिया था Hawkins का और सौर्ट टॉमस रो जो है जो वहां का बिटेन का राजा जोर्ज का पंचम का जो पर्तिनिदी बनकर आया था वह 1615 में सूरत में पहुँचा था और 1616 में जन्वरी में जहागीर से अजमेर में मिला और जहागीर के साथ हो मांडू भी घुमा अहमदाबाद भी घुमा और अजमेर घुमा और जहागीर के साथ कभी कभी सिकार खेलने भी जाता था लगबग हुआ आगरा में जो है सर्ट टॉमस रो एक शाल तक रहा था यह सथ त्वाशा आप लो ध्यान में रखेंगे है ना जहागीर ने मनसवदारी जो अक्वर ने मनसवदारी बिवस्ता शुरू किया था तो मनसवदारी बिवस्ता हम बताएंगे ने कि इतना समझे ए कि मनसवदारी बिवस्ता में था दो चीज था अकवर ने सुरू किया, तो उसमें जात और सवार था, जात जो था पुजीशन था और सवार था कि उसको उतना घुर सवार रखना पड़ेगा, सैनिक रखना पड़ेगा, तो जहागीर ने क्या किया कि जात रैंक में बिना परिवर्तन किये, सवार रैंक में परिवर्तन कर द दिए जो अकवर ने मनसरबदारी बवस्था शुरू किया था इसमें था कि बिना जात रेंग परिवरतन किये घुर्शवार की संध्या को दो अस्पारकों की षणिगर्दैना कर देता ना देना एक यात्री आया था, उसका नाम था फ्रांसिस्को पेलसोर्ट, डच का रहने वाला था, डच का रथ हुआ डिन्मार्क, फ्रांसिस्को पेलसोर्ट, ये डच यात्री था, जहांगीर के दरबारे में आया था, जहांगीर के बारे में बहुत सारा वर्नन डिक छोरा है, इसने क के समय में चित्रकला अपनी प्राकाष्ठा पर पहुंच गया था और जहागीर ने ही जो है सबसे पहले पहले चित्रकला जो था हस लिखित गरंथ में रहता था लेकिन जहागीर ने उसको हस लिखित गरंथ से मुक्त करके उसको मुक्त कला बनाया सुतंत कला बनाया और प्रतीकाचित रच्छा बनाता था उस्ताद मंसूर को अधीरूल असर का उपाधी ज है जहागीर ने दिया थावही अवुलος हसन को नाधीरूल जमा का उपाधी जहागीर ने दिया था यही है अफ़िसे भतेश्य के बड़ागीर के भन एति हुआ। जो हुआ था उससे जो पुत्र उत्फर हुआ था उसका नाम था खुस्रो, 1606 वे सबसे बड़े बेटे खुस्रो ने विद्रोक कर दिया था और इसको समर्थन दिया था, शिखों के पाचमे गुरु अर्जुन देव ने, जो कल मैं ने चरचा किया था, और 1623 में जो है विद्रोग कर दिया था, सहा-जहा का बेटा खुर्रम, सुरी, यहागीर का बेटा खुर्रम, और बाद में 1627 में महावत खाने विद्रोग कर दिया, 1626 में महावत खाने बिद्रोग कर दिया और 1623 में जहागीर के बेटे खुर्रम ने बिद्रोग कर दिया यह सब थ्यान में रखिएगा पूर्श सकता है कि खुर्रम ने कब बिद्रोग कर दिया जहागीर के खिलाब तो 1623 में शहागीर को दफनाया गया इत्मादॉला का जो किला है मकवरा जो है आप आगरा जाईएगा तो देखने को भी लेगा उसको उसकी बेटी नूर जहाने बनाया था जो ग्यास बेग का जिसे उपादी जो नूर जहान के पिता थे ग्यास बेग उसको उपादी दिया था इत्मादॉला उसको, उसका जो मकवरा है, वो आग्रा में है, और संगु Annःवर से बनाया गया, संगु Annःवर से बनाया गया, पहला जो है, आप कर सकते हैं, कि अस्थापत था, और इसमें पित्रादूरा का पडियोग किया गया था, सजावट के लिए पित्रा दुरा का प्रयोग किया गया था इसको नूर जहाने ही बनवाया था 1622 से लेके 1628 एडी तक इसको बनाया था 6 साल लगा था इसको बनाने में किलियर और वीर सिंग देव थे एक वीर सिंग देव थे इन्होंने साथ मंजिला मंदिर बनाया था पत्थर का दतिया जिला में साथ मंजिला पत्थर का मंदिर बनवाया था वीर सिंग देव ने दतिया जिला में दतिया मंद्र परदेश में है गोविंद महल मंदिर का नाम है गोविंद महल मंदिर नहीं कहिए इसको राज महल कहिए यह गोविद माल जो है वीर सिंग देम ने बनाया था साथ मंजला है पत्थर का बना हुआ है और यह मद्य परदेश के दतिया जिले में है तो यह जहागीर के बारे में कुछ इंपोर्टन बात था जो मैं आपको जानकारी शेर किया आज इतना ही रहने दीजिए फिर हम नेक् परचा करेगा ठीक है धन्यवाद